ନମସ୍କାର। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଶରେ ଯେଉଁଭଳି ଏକ ପରିସ୍ଥିତି ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି, ଖାସ କରି ରାଜସ୍ଥାନ ଉଦୟପୁରର ଘଟଣା ହେଉ ବା ମହାରାଷ୍ଟ୍ର ଅମରାବତୀର ଘଟଣା ପରେ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ଧର୍ମୀୟ କଟ୍ଟରବାଦିତା ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଛି ଏବଂ ତାକୁ ନେଇକି ପୁରା ଦେଶରେ ଯେତେବେଳେ ଚର୍ଚ୍ଚା ଚାଲିଛି, ସେ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ଦେଶର ବୌଦ୍ଧିକ ଜଣ ଜଗତର ଜଣେ ଅଗ୍ରଣୀ ବା ଜଣାଶୁଣା ଜଣେ ଚିନ୍ତାନାୟକ ଆମ ସହିତ ଆଜି ଅଛନ୍ତି। ତାଙ୍କ ସହିତ ଆମେ ବିଶେଷ ସାକ୍ଷାତକାର କରିବା ଏବଂ ଦେଶର ବର୍ତ୍ତମାନ ପରିସ୍ଥିତିକୁ ନେଇକି ଆମେ ଚର୍ଚ୍ଚା କରିବା। ଖାସ କରି କାଶ୍ମୀର ବିଷୟରେ ସେ ଦେଶର ଯେଉଁ କେତେ ଜଣ ଆଗଧାଡ଼ିର ବିଶେଷଜ୍ଞ ରହିଛନ୍ତି, ଯେଉଁମାନେ କି ସେ ବିଷୟରେ ବିଶେଷ ଜ୍ଞାନ ରଖନ୍ତି, କାଶ୍ମୀର ସମସ୍ୟାକୁ ନେଇ ଆରମ୍ଭରୁ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯଦି କିଏ ସର୍ବାଧିକ ଅଧ୍ୟୟନ କରିଛନ୍ତି ଦେଶରେ ଏବଂ ଗବେଷଣା କରିଛନ୍ତି, ସେଭଳି ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତିତ୍ୱଙ୍କୁ ଆମେ ଆଜି ଅର୍ଗସ୍ ଷ୍ଟୁଡ଼ିଓରେ ପାଇଛୁ, ତ ତାଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରିବା। ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର ପୂର୍ବତନ କୁଳପତି ପ୍ରଫେସର କୁଳଦୀପ ଚନ୍ଦ ଅଗ୍ନିହୋତ୍ରୀ। professor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है Argus news में।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा।
professor साहब, पहले आपसे शुरू करना चाहेंगे, आप तो कई मामलों के जानकार हैं, लेकिन अभी जो देश में जो हालत बना हुआ है, खासकर कि उदयपुर का घटना हो या महाराष्ट्र का अमरावती का घटना हो, जैसे जो धर्मीय कट्टरवादिता वो सामने आया है और उसे लेकर सुप्रीम कोर्ट के जज का जो टिप्पणी, तो उसे लेकर आप क्या कहना चाहेंगे? इसके कारण क्या दिखाई दे रहा है आपको?
देखिए, ये जो उदयपुर में हत्या हुई है, जो हत्या भी इसको रादर नहीं कहना चाहिए, हत्या तो होती है, मेरा आपसे किसी व्यक्तिगत बात पर झगड़ा है तो मैं हत्या करता हूँ, लेकिन इसी प्रकार अमरावती में जो हुआ है, जिसका आपने अभी जिक्र किया है, मैं इसको हत्या तो नहीं मानूंगा, ये एक प्रकार से जिहाद कहना चाहिए।
हम्म, हम्म।
यदि इसको आज जिस टर्म, जिस सेंस में जिहाद शब्द प्रचलित है, उस सेंस में यदि कहा जाए तो ये कहा जाएगा कि एक मज़हब के लोगों ने जिहाद के अंतर्गत उसकी, उसको जाने एग्जीक्यूट किया है एक प्रकार के, उसको हलाल किया है एक प्रकार से।
जी।
बहुत से लोग इसको नूपुर शर्मा के उस बयान से जोड़कर देखते हैं कि सब नूपुर शर्मा का ऐसा स्टेटमेंट आया और उसके कारण एक संप्रदाय के लोग उत्तेजित हो गए, उन्होंने ऐसा किया। मुझे लगता है इसको, इस सारे विवाद का नूपुर शर्मा के स्टेटमेंट से कुछ लेना देना नहीं है। देखिए, मोटी बात क्या है, अब्राहिम रिलीजन जो है, जो मज़हब हैं, उनमें बोलने की स्वतंत्रता मोटे तौर पर नहीं है।
हम्म, हम्म। ओके।
और बोलने की सामाजिक विषयों पर तो छोड़िए, खास करके ईश्वर को और ईश्वर के जो दूत आते हैं उनको लेकर कोई टीका टिप्पणी करने की अनुमति वहाँ नहीं है। और भारतीय परंपरा जो है वो ईश्वर को भी चुनौती देने वाली है।
जी।
भाई भारतीय परंपरा में तो प्रश्न उत्तर ही प्रगति का रास्ता है, वो तो ईश्वर को भी प्रश्नित करते हैं, उस पर भी सवाल उठाते हैं उसके स्वरूप पर।
हम्म, हम्म। जी। जी।
तो ये बेसिकली कहना चाहिए कि भारतीय परंपरा जो है वो बिल्कुल उदार है, जिसमें हर प्रकार के प्रश्न करने की आज़ादी है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जो अब्राहमिक परंपरा है जिसमें इस्लाम भी आता है, उसमें मोटे तौर पर इसकी अनुमति नहीं है।
हम्म, हम्म। जी।
मुझे लगता था कि इस्लाम का हिंदुस्तान के साथ लगभग एक हज़ार साल से ताल्लुक है, जब वास्ता है ही। और दूसरा, हिंदुस्तान में जो इस्लाम के लोग रहते हैं, इस्लाम मजहब को मानने वाले, वो 95% हिंदुस्तानी हैं।
जी। हम्म, हम्म। जी।
भाई वो बाहर से थोड़े लोग आए हुए हैं, कोई अरब तुर्क और मुगल थोड़ा है।
जी। जी।
पाँच परसेंट लोग ज़रूर जहाँ जो हिंदुस्तान में इस्लाम को मानने वाले रहते हैं, उनमें पाँच प्रतिशत ए टी एम के लोग हैं।
हम्म, हम्म। बाहर से आने वाले हैं।
मैं तो उसको ए टी एम कहता हूँ, ए जाने अरब, टी जाने तुर्क, एम जाने मुगल, बाहर से आए हुए हैं।
जी। जी।
अब लेकिन हिंदुस्तान के इन लोगों में भी वो कट्टरता आ गई है।
हम्म, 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 हम्म।
रादर होना तो ये चाहिए था कि हिंदुस्तान की परंपराओं से संबंधित रहने के कारण इनमें उदारता आती।
जी।
भाई यही होना चाहिए था कि हमारे साथ संबंध है तो उदारता आती, लेकिन एक हज़ार साल के बावजूद उनमें उदारता तो क्या नहीं थी।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जो हिंदुस्तान के लोग भी कन्वर्ट हुए वो भी कहीं ना कहीं एटीएम के प्रभाव में आकर चिंतन की आज़ादी को प्रतिबंधित कर रहे हैं।
जी। हम्म, हम्म।
ये पिछले हज़ार साल से प्रोसेस चला हुआ है, तो अब 2022 तक चल रहा है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो मुझे लगता है नूपुर शर्मा के बयान का तो इससे लेना देना कुछ है ही नहीं। यदि हम नूपुर भाई मुझे आप बताइए, चौदहवीं शताब्दी में, पंद्रहवीं शताब्दी में औरंगजेब ने, शाहजहां ने, जहांगीर ने इतने लोग मारे, और औरंगजेब के काल में तो गुरु गोविंद सिंह जी के चारों पुत्र शहीद हो गए, गुरु तेग बहादुर जी शहीद हो गए।
लेकिन हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो उनका इसलिए इसको किसी बयान से जोड़ना, ये अब्राहम के रिलीजन की इनहेरेंट जो डिज़ाइन है ना, उसमें गड़बड़ है, उसको लिबरल करने की ज़रूरत है।
जी।
आशा थी कि हिंदुस्तान में रहते हुए एटीएम भी लिबरल होगा, रादर एटीएम तो लिबरल नहीं हुआ, और जो हिंदुस्तान के लोग इस्लाम पंथ में गए वो अपनी भारतीय परंपरा उदारता की छोड़कर अब वो कट्टरता बद।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, वो भी कट्टरवादी बन गए हैं। लेकिन ये वो जो हालत अभी पैदा हुआ है देश में, ये इसे लेकर क्या कहेंगे? ऐसा हालत है, वो खु-, खुलेआम चुनौती देते हैं, उनका डायरेक्ट लिंक पाकिस्तान के साथ, ये तो एनआईए ने सबूत भी पेश कर दिया है।
देखिए एक नहीं, आपने अभी जो शुरू में एक बात कही, अभी उच्चतम न्यायालय के एक जज ने टीका टिप्पणी की है और मुझे लगता है कि जो जजमेंट है उसमें तो लिखा हुआ कुछ नहीं है।
जी।
जजमेंट में तो केवल इतने लिखा कि भाई साहब ये जो एफआईआर क्लब करने का पिटीशन दिया गया है, प्रार्थना है, इसको अस्वीकार किया जाता है और आप प्रॉपर कोर्ट में जाकर जे।
हम्म हम्म।
लेकिन और जो वहाँ जज थे बैठे उनमें से किसी ने एक लंबा भाषण भी दे दिया इस पूरे विषय पर और उसमें अपनी ऑब्जर्वेशन कह लीजिए, टिप्पणी कह दीजिए।
जी।
जस्टिस ढींगड़ा जो पूर्व जस्टिस, उन्होंने बड़ा ठीक कहा है कि भाई आपको जजमेंट कर देने का अधिकार है, भाषण देने का अधिकार नहीं है।
हम्म हम्म
आप जब न्यायालय की कुर्सी पर बैठ जाते हो, आप मेरिट के आधार पर केस के बारे में निर्णय करो। आपको लगता है कि एफआईआर नहीं क्लब की जा सकती, ठीक है, आप उसको रिजेक्ट कर सकते हो, आपने किया ही है और कहा प्रॉपर कोर्ट में जाइए तो वो चले जाएंगे प्रॉपर कोर्ट में।
जी।
लेकिन उसके बाद ये जो साथ भाषण दिया है वो सब्जेक्टिव है।
हम्म
न्यायाधीश को इस प्रकार के सब्जेक्टिव भाषणों से बचना चाहिए।
जी।
यदि किसी विषय पर अपनी टीका टिप्पणी करनी है तो न्यायाधीश के पद से इस्तीफा दे के रिटायर होने के बाद फिर कर सकते हैं।
आ गया। इस घटना को लेकर मीडिया में लेकिन सुर्खियों में आया वो भाषण, वो जजमेंट सुर्खियों में नहीं आया।
नेचुरली कारण भाई देखिए, जो भाषण दिया गया है, बात तो उसी में है।
जी।
जजमेंट तो प्रैक्टिकली क्या है कि आपकी पिटीशन रिजेक्ट कर दी गई है और आपको मान लीजिए आप कोई पिटीशन लेकर मेरे पास आते हो, मैं कहता हूँ कि भाई साहब ये पिटीशन जो है,
जी। नहीं, जो आप बोल रहे हैं कि भाषण अगर वो उन्हें बोलना चाहिए तो जजमेंट में भी वो रख सकते थे।
हाँ रख सकते थे। ज, भाई यदि उनको लगता था ये जो कह रहे हैं इनकी लीगल वैल्यू है तो वो उसको जजमेंट में रखते, लेकिन जजमेंट में तो नहीं रखा।
जी। जी। जी।
इसका मतलब उनको पता था कि इसकी कोई लीगल वैल्यू नहीं है और ना इसमें मेरिट है।
हम्म हम्म। जी।
देखिए लीगल वैल्यू और प्लस मेरिट, यदि उनको लगता था कि इसमें मेरिट है तो उसको जजमेंट में डालना चाहिए था।
हम्म हम्म।
जजमेंट तो सिंपल इतनी है कि आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट की जाती है, प्रॉपर कोर्ट में जाइए, बात खत्म हो गई।
हम्म हम्म
उसके बाद ये जो भाषण दिया है, ये मुझे लगता है रादर ये भाषण जो है ये ज़्यादा भड़काऊ है।
जी।
ये भाषण जो है ये तो उनको सपोर्ट करने वाला है। जो लोग कह रहे हैं कि गर्दन काट देंगे, ऐसा काट देंगे, ये भाषण इनडायरेक्टली उनको सपोर्ट करने वाला है और न्यायाधीश को इससे बचना चाहिए था।
तो माहौल आगे और बिगड़ेगा इसी प्रकार के टिप्पणी के चलते।
हाँ नहीं देखिए, ऐसी टिप्पणी से बचना चाहिए था, कम से कम न्यायाधीश को ऐसी टिप्पणी से बचना चाहिए था जब तक कुर्सी पर बैठे हैं।
जी। जो जो विवादित बयान था नूपुर शर्मा का, उसे लेकर जहां बाहर से जो विरोध आया था वो लोग तो समझ गए कि क्योंकि उन्हें पार्टी से निकाल दिया गया और गवर्नमेंट की तरफ से भी सफाई दे दी गई।
हाँ
उसके बाद बाहर के जो देश है, जो मुस्लिम कंट्रीज है, वो समझ गए, लेकिन हमारे देश के जो कट्टरपंथी मुस्लिम है वो नहीं समझते। ऐसा माहौल बन गया है। आप देखिए हाल ही में बिहार विधानसभा में एक मुस्लिम जो विधायक है, जब वंदे मातरम का गान चल रहा था वो बैठे रहते, वो आके बाहर टिप्पणी देते हैं कि क्यों हम आ, ये क्या हिंदू राष्ट्र बन गया, हम क्यों खड़े होंगे?
नहीं नहीं, बात आपकी देखिए, एक बात हमें ध्यान में रखनी चाहिए, जब हम हिंदुस्तान में उन हिंदुस्तानियों की बात करते हैं जो कन्वर्ट होकर इस्लाम मजहब को स्वीकार कर चुके हैं, तो एक बात हमें ध्यान में रखनी चाहिए कि जो एम्पिरिकल स्टडी शो करती है वो ये करती है कि अभी भी इन हिंदुस्तानी मुसलमानों पर जो शिकंजा है वो एटीएम का है।
हम्म, जी।
ये जो एटीएम जो विदेशी धरती से पैदा हुआ है, अरब जिसका मैंने जिक्र किया कि अरब, तुर्क और मुगल हिंदुस्तान में वो पाँच परसेंट हैं, इंडियन मुसलमानों का नेतृत्व उनके हाथ में है।
हम्म, मुगल। जी। जी।
वो मस्जिदों में जितने मौलवी हैं वो एटीएम के हैं, और जो पूजा पाठ मस्जिदों में करवाते हैं वो एटीएम के लोग हैं, और जो मदरसे खोले हुए हैं उन मदरसों पर कब्जा एटीएम का है, और एटीएम के अपने बच्चे कॉन्वेंट स्कूलों में पढ़ते हैं, और जो इंडियन मुसलमान हैं उन मुसलमानों के बच्चे मदरसों में जाते हैं।
ओके। ओके। हम्म, जी। हम्म,
तो प्रैक्टिकली एटीएम हिंदुस्तान के मुसलमानों को गुमराह कर रहा है और गवर्नमेंट को प्रयास करना चाहिए। देखिए, मुझे लगता है जहाँ तक सरकार का ताल्लुक है, सरकार को प्रयास करना चाहिए कि एटीएम के शिकंजे से हिंदुस्तानी मुसलमानों को मुक्त करवाए।
हम्म,
तो सरकार को किसी न किसी लेवल पर एटीएम की जो जिम्मेवारी वो आइडेंटिफाई करनी चाहिए, और एटीएम जो कट्टरता फैला रहा वो आइडेंटिफाई करनी चाहिए, और हिंदुस्तान के मुसलमानों को एटीएम के शिकंजे से छुड़ाना चाहिए।
हम्म, हम्म, छुड़ाना चाहिए। ओके। professor अग्निहोत्री, जैसे हम देखेंगे जे कुछ दशकों से जो हमारे देश में कुछ सामाजिक और सांस्कृतिक जो बड़े मुद्दे थे, जैसे धारा 370 हो, राम मंदिर का निर्माण और तीन तलाक, इससे कुछ मुद्दों का हल हो गया है। तो आपको क्या लगता है उसका क्या फ़ायदा आने वाले दिनों में होने वाला है और उसका प्र, क्या प्रभाव आप देखते हैं?
ये देखिए, फ़ायदा उस दृष्टि से देखा जाए तो ये जो राम मंदिर का मुद्दा था प्रैक्टिकली, भाई राम मंदिर मंदिर का मुद्दा जो प्रैक्टिकली था वो एक मंदिर को गिराकर आक्रमणकारियों ने मस्जिद बना दी थी।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
मैं तो कई बार कहता हूँ कि उसको मस्जिद कहना भी ठीक नहीं था। उदाहरण के लिए आखिर बाबर ने यदि मस्जिद ही बनानी होती, जब उसके सेनापति ने मीर बाकी ने बनाई थी, ऐसा भी आता है, तो अयोध्या में उन दिनों तो शायद ज़मीन बहुत खाली पड़ी थी, अब तो शायद खाली इतनी नहीं है, तो बाबर या मीर बाकी कहीं भी मस्जिद बना सकते थे यदि उनका पर्पज़ केवल मस्जिद बनाना होता।
जी जी जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म,
तो जब वो मंदिर को गिरा रहे हैं और उसकी जगह मस्जिद बना रहे हैं। तो इसका मतलब उनका पर्पज़ केवल मस्जिद बनाना नहीं है, उनका पर्पज़ दूसरा है। वो, वो क्या हो सकता है दूसरा पर्पज़? एक ही हो सकता है कि अब भाई हिंदुस्तान पर हमने कब्जा कर लिया है, तो आज जब सरकार बदलती है ना तो गजट नोटिफिकेशन निकलता है कि सब अब प्रधानमंत्री ये बन गए हैं, अब मुख्यमंत्री ये बन गए हैं, इवन डीसी की अपॉइंटमेंट होती है जब कलेक्टर की, तब भी गजट नोटिफिकेशन निकलता है।
जी जी।
तो जिन दिनों बाबर आया था उन दिनों गजट नोटिफिकेशन निकालने का ऐसा प्रोसेस तो कोई नहीं होगा। उन दिनों फिर एक ही तरीका था कि जो हिंदुस्तान के सिंबल्स हैं उस सिंबल को तोड़कर अपना सिंबल इस्टेब्लिश कर दिया जाए, तो लोगों को खुद ही पता चल जाएगा कि अब भाई दूसरे देश की गवर्नमेंट आ गई है।
हम्म हम्म हम्म
तो जो वहाँ मंदिर गिराया गया वो मस्जिद बनाई गई, दैट वाज नॉट मस्जिद, वो तो गजट नोटिफिकेशन था ये सिद्ध करने का कि बाबर की सरकार आ गई है।
ओके। ओके।
अब जब बाबर की सरकार चली गई है, बाबर की सरकार गई, उसके बाद अंग्रेज़ों की सरकार आई, उसके बाद अंग्रेज़ों की भी गई, भारत सरकार आ गई, अपने लोगों की सरकार आ गई।
हम्म हम्म हम्म।
तो जब अंग्रेज़ों की सरकार गई तो गजट नोटिफिकेशन निकला कि नहीं निकला? एक्ट बना कि अब इस डेट से फलां गवर्नर है, फलां जे है, जो भी है।
जी जी जी।
तो भाई ये जो पुराने नोटिफिकेशन निकले हुए हैं, यदि तो केवल बाबर के वक्त में कागजों में निकले होते तो कागजों से उसको अनडन किया जा सकता था।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये पुराने गजट नोटिफिकेशन जो निकले हुए हैं इसको अनडन करने की ज़रूरत थी या नहीं थी? तो ये गजट नोटिफिकेशन हिंदुस्तान के लोगों ने अनडन किया था कि भाई अब सरकार बदल गई है, अब हिंदुस्तान से विदेशी सत्ता बाबर की ख़त्म हो गई है।
हम्म
ख़त्म तो बहुत पहले हो गई थी, लेकिन ये जो गजट नोटिफिकेशन लगाया हुआ था इसको अब हटाया जा रहा है।
हम्म
तो वो गजट नोटिफिकेशन हटाने वाला केवल काम था, लेकिन कुछ लोगों ने इसको हिंदू मुसलमान का सवाल बना दिया। इसमें हिंदू मुसलमान कहाँ आता है? प्रश्न तो ये है कि भारत की सरकार भारत के लोगों के हाथ में आ गई है, तो वो गजट नोटिफिकेशन अनडन कर दिया गया है।
ओके।
तो कुछ लोगों ने कहा जी हिंदुस्तानी मुसलमानों के अगेंस्ट है, हिंदुस्तानी मुसलमानों को बाबर से क्या लेना देना है?
हम्म हम्म हम्म।
भाई मुझे आप बताइए, मान लीजिए मैं मुसलमान बन गया हूँ, मेरा भाई नहीं बना, तो मेरा बाबर से तो कुछ लेना देना नहीं।
जी।
मैंने भाई पूजा का तरीका बदल लिया, अब मैं भगवान शंकर की पूजा नहीं करता, नमाज पढ़ना शुरू कर दिया, बस इतना ही हुआ और तो कुछ नहीं हुआ।
हम्म हम्म। जी जी जी।
तो बाबर से मेरा क्या रिश्ता है, जब महमूद गजनवी से मेरा क्या रिश्ता है?
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो इसलिए हिंदुस्तान के मुसलमानों का ना बाबर की मस्जिद बनाने से कुछ लेना देना था।
ये काम किसने किया? हिंदू मुस्लिम का मुद्दा बनाया।
ये प्रैक्टिकली देखिए, हिंदू मुसलमान का मुद्दा मोटे तौर पर जो बना, जो मुझे लगता है बहुत हिस्सा तो इसमें अंग्रेजों का रहा, लेकिन उस अंग्रेजों का जो हिस्सा रहा, जब भारत की अपनी सरकार आ गई थी तो भारत सरकार को अंग्रेजों के उस रास्ते को छोड़ना चाहिए था और इंडियन मुसलमान जो हैं उनको एक प्रकार से उनसे डायलॉग एस्टेब्लिश करना चाहिए था।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
लेकिन जैसे मैंने कहा शुरू में कि भारत सरकार तो एटीएम से बात करती रही।
हम्म हम्म जी।
महात्मा गांधी खिलाफत आंदोलन में जो कूदे, मैं अभी भी कई बार सोचता हूँ कि खिलाफत आंदोलन का हिंदुस्तान के मुसलमानों से क्या ताल्लुक था कि तुर्की में खलीफा होना चाहिए, वो तुर्क होना चाहिए कि अरब होना चाहिए कि मुगल होना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
How Indian Muslim they are concerned.
भाई तुर्क बनते खलीफा तो हिंदुस्तान का जो राजपूत मुसलमान बना हुआ है उसने तुर्कियों से क्या लेना देना?
हम्म, हम्म, एग्जैक्टली
हिंदुस्तान का जो ब्राह्मण मुसलमान बना हुआ है कश्मीर में उसने अरबों के खलीफा से क्या लेना देना?
जी जी। ओके।
That was totally alien issue for Indian Muslims.
हम्म, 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 जी।
ATM वालों का जरूर इशू था, जो सैयद जहां रहते थे उनको लगा कि तुर्क खलीफा होना चाहिए, तो महात्मा गांधी ने इंडियन मुसलमानों के साथ जोड़ दिया।
हम्म, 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 हम्म,
ये जो प्रोसेस शुरू हुआ ना, देखिए प्रोसेस शुरू हुआ कि महात्मा गांधी हों चाहे दूसरे हों, इन्होंने इंडियन मुसलमानों को ज़बरदस्ती एटीएम के खाते में डाला और जब भारत सरकार आई तो वो भी इसी लाइन पर चलते रहे।
हम्म, हम्म, हम्म।
इसलिए भाई मैं शुरू से कह रहा हूँ, सरकार को एटीएम के शिकंजे को ख़त्म करना चाहिए।
लेकिन लेकिन अभी तो जी जी ये जो कदम में जो तीन मुद्दे में बताया कि जिसे ख़त्म करने की कोशिश की नहीं इस सरकार ने, तो ये वही एटीएम की सोच को ख़त्म करने वाला एक कदम।
बिल्कुल बिल्कुल, आप देखिए आर्टिकल 370 खत्म हुआ, मुझे बताइए कश्मीर में मुसलमानों ने क्या विरोध किया?
हम्म, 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 हम्म,
क्योंकि प्रैक्टिकली जो कश्मीरी मुसलमान है, आर्टिकल 370 तो उनको नुकसान दे रहा था।
जी।
भाई भारत सरकार की जितनी अच्छी योजनाएं थी, जब नौकरियां देने की है या जो भी 50 योजनाएं थी, वो कश्मीर में लागू नहीं होती थी, तो कश्मीरी मुसलमानों को उससे नुकसान हो रहा था और लाभ उसके एटीएम को हो रहा था, क्योंकि कश्मीर में जितनी मोटी पोस्टें थी वो सब एटीएम के लोग रह रहे थे।
हम्म, वो वंचित रहते थे। जी जी। हम्म, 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 ओके।
अब थोड़ा मैं किस लिए कई बार मित्रों को कहता हूँ एम्पीरिकल स्टडी करिए, जो बड़ी पोस्टें सब सैयद ले जाते हैं।
हम्म, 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 हम्म,
भाई जो अच्छी पोस्टें हैं, जो एमएलए बनते एमपी बनते, पॉपुलेशन इनकी 5% है और एमपी इनके सबसे ज़्यादा बनते हैं, एमएलए इनके सबसे ज़्यादा बनते हैं।
जी। जी। जी।
इंडियन मुसलमानों को मैंने यही कहा कि ये अपने शिकंजे में रखते हैं।
ठीक।
रादर भारत सरकार को तो चाहिए था कि इंडियन मुसलमानों का उद्धार करते, इस ऑक्टोपस से उनको छुड़ाते, तो भारत सरकार ने ऑक्टोपस को ही, तो इसीलिए अब धारा 370 हटी तो किसने विरोध किया?
ओके।
किसी ने नहीं विरोध किया।
जी।
और जो विरोध कर रहे हैं वो कौन है?
हम्म, हम्म, जी जी ओके।
वो सैयद हैं कि साहब ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। कुछ इंडियन मुसलमान भी स्वार्थी होंगे, मैं ये नहीं कहता, कुछ लोग हर युग में सूहा भट्ट भी होता ही है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म,
सूहा भट्ट कश्मीर में वो कश्मीरी पंडित था जो इस्लाम पंथ में चला गया और सबसे ज़्यादा उसने कश्मीरियों को मारा।
हम्म, हम्म। जो एटीएम लोग हैं, जो सेपरेटिस्ट बन के बैठे थे, सरकार उनको न्योता देते थे, यहाँ पर उनके साथ बातचीत करते थे उन्हें, लेकिन आज सजा हुआ, तो तो ये, ये क्या मैसेज देता है?
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए नहीं नहीं, बहुत बड़ा मैसेज है भाई। आप कश्मीर, आपने बात करी तो कश्मीरी मुसलमान से करो, और आप भारत सरकार कश्मीरी मुसलमान से कर रही है, कश्मीरी गुज्जरों से कर रही है, कश्मीर के पसमानदा मुसलमानों से कर रही है, कश्मीर के जो लास्ट में शेख लिखते हैं जो पंगी हैं उनसे बात कर रही है, कश्मीर में वाल्मीकियों से बात कर रही है।
हम्म, हम्म,
तो यही तो एटीएम का कष्ट है।
अब एटीएम को लगा गिलानियों को कोई नहीं पूछ रहा, सैयद को कोई नहीं पूछ रहा, बुखारी को कोई नहीं पूछ रहा। भाई आप लोग इंडियन मुसलमानों का शोषण करते हो। अब भारत सरकार, दुर्भाग्य, मैं यही कहता हूँ भाई, दुर्भाग्य है कि भारत सरकार ग्राउंड रियलिटी को ना पहचान कर एटीएम का साथ देती रही और एटीएम भारतीय मुसलमानों का खून चूसता रहा और उनको कट्टर बनाता रहा।
जी। जी।
अब जो स्थिति बदली है, इसीलिए देखिए अब मुझे एक और बात लगती है, जो स्थिति बदली है तो एटीएम बौखलाहट में है। ये जो हो रहे हैं, जो इसको अपने क्या नाम जो उदयपुर में हुआ, या अमरावती में भी कुछ और भी हो सकता है, अभी जो जांच हो रही है मुझे पता नहीं वो जांच अंत में कहाँ जाएगी, लेकिन अभी भी आ रहा है कि उसका कनेक्शन पाकिस्तान से जुड़ा हुआ है, उसका कनेक्शन वहाँ से जुड़ा हुआ है।
जी।
एटीएम की देखिए, एटीएम का जो वो सोर्स ऑफ ऊर्जा है ना जी, वो बाहर है।
हम्म, हम्म, हम्म। पाकिस्तान।
जैसे वो हमारे लोक कथाओं में आता है कि एक राजा था, उसकी जान उस तोते में रहती थी, तो तोते को मारो तो राजा मर जाएगा और तोता नहीं मरा तो एटीएम की जो प्राण शक्ति है वो बाहर के देशों में है और बाहर के देशों से वो प्राण शक्ति लेते हैं।
जी जी। हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म। राजा को। जी। हम्म हम्म। अच्छा। ओके।
इसलिए एटीएम को यदि जहां आपने उसका प्रभाव खत्म करना है तो एटीएम के पास जो ऊर्जा आती है उसको समाप्त करना पड़ेगा।
जी। professor साहब, जैसे हम आप बता रहे थे और कि वो जो प्रमुख मुद्दे थे जो उनका तो हल निकल आया, वो तीन सौ सत्तर हट गया, राम मंदिर का तो निर्माण शुरू हो गया, तीन तलाक भी, और, और, और एक प्रमुख मुद्दा अभी भी बाकी है, यूनिफॉर्म सिविल कोड, समान नागरिकता, उसे उसका कितना ज़रूरत आप समझते हैं?
ये अंबेडकर ने जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था उसमें एक चैप्टर है राज्य की नीति के निर्देशक तत्व।
जी।
उस चैप्टर का अर्थ यह है कि भाई हम इसको लीगली इम्प्लीमेंट तो नहीं कर रहे, अब आप रिट पिटीशन डालकर सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकते कि भाई साहब इसमें ये लिखा है इसको इम्प्लीमेंट कीजिए, लेकिन उसका भाव यह है कि सरकारों को ये करना चाहिए, यानी जो संविधान निर्माता थे उनकी इच्छा थी ये करना चाहिए, और उसमें इस बात का संकेत है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये कॉन्स्टिट्यूशन में ही जिसको कहना चाहिए इनहेरेंट है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए। और
लेकिन क्यों क्यों नहीं उसे कोई सरकार अमल में नहीं लाया?
देखो उस देखो उसका कारण यही है कि किसी सरकार के पास इस प्रकार की विल पावर आज तक नहीं रही कि कॉन्स्टिट्यूशन की जो इच्छा है उसको पूरा किया जा सके।
हम्म,
और मुझे एक बात लगता है, देखिए कुछ विषय ऐसे होते हैं जो बिल्कुल पर्सनल विषय होते हैं, उन पर ठीक है भाई आपका मजहब कुछ कहता तो उसको करिए, लेकिन कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं जिनका आपकी पर्सनल लाइफ से संबंध नहीं होता, पूरे समाज की लाइफ से संबंध होता है।
हम्म,
वो तो किसी भी देश में मोटे तौर पर सिविल कोड एक समान होना चाहिए, और बाबा साहब अंबेडकर तो इसकी वकालत भी किया करते थे। लेकिन अभी ना करने का कारण क्या है, मैंने जैसे कहा एटीएम इसका विरोध कर रहा है।
क्योंकि एटीएम हिंदुस्तान में भी अरब को, जिसको कहना चाहिए ना, अरब की सिविलाइजेशन, अरब के तौर तरीके, अरब का सोशल सिस्टम वो लागू करना चाहता है। देखिए, हिंदुस्तान में जो लोग अपना मज़हब छोड़कर इस्लाम मज़हब में गए और वो पहला स्टेप था। एटीएम की इच्छा है कि अब दूसरा स्टेप अरबीकरण का हो, कि कल्चर और सोशल सिस्टम भी अरब के हिसाब से हो, तो वो हो नहीं रहा।
ओके। हम्म हम्म हम्म।
तो इसलिए यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है वो पूरे इंडिया में जहाँ तक सिविल लॉ का ताल्लुक है उसको एक करना चाहता है। वो होना ही चाहिए भाई, किसी भी देश में होगा, किसी देश में अलग अलग नियम सिविल लॉ के कम से कम अलग अलग मजहब के आधार पर तो नहीं बन सकते। तो अब एटीएम को लगता है कि इससे हमारा ये जो अरबीकरण का प्रोसेस है वो ढीला हो जाएगा।
हम्म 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 हम्म
अब सरकार को ये लगता था कि इतने वोट एटीएम के कब्जे में हैं, मान लीजिए गांव में पाँच सौ मुसलमानों के वोट हैं, उसमें एटीएम के लोग तो हैं तीन और चार सौ सतानवे तो देसी मुसलमान ही हैं।
जी।
लेकिन अब यदि सरकार को लेके ये लगे कि जो तीन जो एटीएम के लोग हैं जो चार सौ सतानवे का वोट डलवा सकते हैं, फिर मैं एटीएम से बात करूंगा सीधी कि भाई साहब आपको ठीक लगता है कि नहीं यूनिवर्सल सिविल कोड?
हम्म हम्म
वो कहते हैं भाई साहब हमें तो ठीक नहीं लगता, इससे गड़बड़ होगी।
हम्म हम्म
अब फिर मेरी चिंता ये नहीं है कि इससे देश को लाभ होगा या नुकसान होगा, मेरी चिंता कि चार सौ सतानवे वोट मुझे सीटें पड़ जाए, वोट बैंक बन जाए।
वोट वोट का जी जी जी।
भाई आप देखिए राष्ट्रीय मुद्दों को
लेकिन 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 इस सरकार का कमिटमेंट को लेकर आप क्या बताएंगे? ये सरकार लागू करने जा रहा है?
नहीं नहीं बिल्कुल देखिए, मैं कहता हूँ भारतीय जनसंघ का और भारतीय जनता पार्टी का तो चुनाव घोषणा पत्र ही यूनिफॉर्म सिविल कोड पर टिका हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
भारतीय जनसंघ तो जब बनी थी, भारतीय जनसंघ का ही अवतार भारतीय जनता पार्टी को माना जाता है।
हम्म
तो भारतीय जनता जनसंघ पार्टी भारतीय जनता जनसंघ पार्टी तो आर्टिकल 370 को लेकर, यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर शुरू से ही ये बात कहती आई है।
तो जैसे बाकी मुद्दों का भी हल किया तो ये ये भी पार लगा लेंगे?
और नहीं, लोगों ने जो आखिर नहीं, दो बातें देखिए, लोगों ने जो भारतीय जनता पार्टी को जिताया है, मैंडेट दिया है, तो इसका क्या मतलब है कि आपके चुनाव घोषणा पत्र को मैंडेट दिया है, तो लोग तो कह ही रहे हैं कि इसको लागू किया जाए।
जी। ओके। जी।
और मुझे लगता है सरकार भी इसमें स्टेप बाय स्टेप इस दिशा में, जैसे आपने खुद ही कहा भाई आर्टिकल 370 हटा ही दिया, और किसी को ऐसी आशा नहीं थी कि आर्टिकल 370, और अब तो जो आर्टिकल 370 को हटाना चाहते थे वो भी मन में निराश हो गए थे कि भाई साहब अब ये परमानेंट ही हो गया है।
हम्म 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 जी। ओके।
और कोर्टों ने भी कहना शुरू कर दिया था, जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट ने तो डिसीजन ही दे दिया था कि ये आर्टिकल परमानेंट है, चाहे कॉन्स्टिट्यूशन में टेम्परेरी लिखा हुआ है, बेसिकली अब ये परमानेंट टाइप का हो गया है।
जी। हम्म हम्म। जी।
तो आर्टिकल 370 हटाया क्यों?
हम्म हम्म।
क्योंकि जनता ने भारतीय जनता पार्टी को मैंडेट ही इस काम के लिए दिया था।
ओके।
इसी प्रकार यूनिफॉर्म सिविल कोड का मामला है।
ओके।
तो मेरे ख्याल में जहाँ तक मुझे लगता है कि भारत सरकार उस दिशा में स्टेप बाय स्टेप चल रही है।
हम्म हम्म हम्म।
ये सीएए का जो मुद्दा आया, ये भी एक प्रकार से इसको यदि व्यापक संदर्भ में देखें तो यूनिफॉर्म सिविल कोड का ही एक हिस्सा है। तो इसको लेकर कुछ लोगों ने विरोध किया, अब आप यदि उसका एनालिसिस करेंगे, विरोध करने वाले इक्का दुक्का लोग थे और एक ग्रुप बनाकर एक जगह बैठे थे, पूरे हिंदुस्तान में विरोध नहीं हुआ। उसका कारण था कि हिंदुस्तान का जो आम देसी मुसलमान है वो खुद चाहता है कि भाई बाहर के जो आकर हम पर कब्जा करके बैठे हैं, हमारे हिस्से का खा रहे हैं, उनको निकाला जाए।
हम्म हम्म।
जा तो आप देखिए, यदि आप ये चाहते हैं कि भाई बाहर का जो बांग्लादेशी मुसलमान है जो पाकिस्तान से आता है उसको भी रखा जाए, तो फिर आपको डिवीजन खत्म कर देनी चाहिए।
जी जी।
फिर आखिर इस पंगे में इतना गड़बड़ हुई, डिवीजन हुआ, मारकाट हुई, तो यदि फिर वही यही आने हैं तो वो डिवीजन खत्म करनी चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
मैं ये नहीं कहता बांग्लादेशी भी आखिर बंगाल से गए हुए हैं, वो कह सकते कि हम भी भाई यहीं के हैं, तो डिवीजन शुड बी अनडन, पहले उसको खत्म किया जाए फिर ठीक है। उसका यूनिफॉर्म सिविल कोड भी इसी प्रकार से भारतीय जनता पार्टी को जो मैंडेट मिला है वो इसको ख़त्म करने का ही मिला है। और अभी जो भारत सरकार की नीतियां हैं स्टेप बाय स्टेप, मैं तो ये जनधन योजना इसको भी यूनिफॉर्म सिविल कोड की दिशा में एक कदम मानता हूँ।
ओके।
आपने सभी को एट पार रखकर काम करना शुरू कर दिया है एक फील्ड में, तो धीरे धीरे बाकी फील्डों में भी होगा।
हम्म हम्म। ओके।
ये वोट बैंक की राजनीति है, इससे भारत सरकार बाहर निकली है, ये सबसे खुशी की बात है।
ओके।
तो इसीलिए भाई विरोधी दलों को थोड़ा कष्ट भी है, क्योंकि यहाँ तक पूरी स्ट्रेटजी इसी पर बनती रही है कि चार सौ सतानवे मुसलमान की वोट है, एक एक के पास जाएंगे, उनको जाकर कहेंगे कि हमें वोट डालो, दो डालेंगे दो नहीं डालेंगे।
हम्म हम्म।
तो यदि ये तीन लोग ठेका लेकर बैठे एटीएम वाले, तो ठेकेदार से बात कर ली जाए सीधी कि भाई साहब ये चार सौ सतानवे हमें डलवा देना, ठेकेदार कहते हम डलवा देंगे, तो हम ठेकेदार का इंटरेस्ट वॉच करेंगे।
ओके।
अब भारत सरकार ने ये ठेकेदारी प्रथा खत्म कर दी है।
ओके।
ये जो ठेकेदारी प्रथा खत्म हुई है, इससे मैं समझता हूँ यूनिफॉर्म सिविल कोड की ओर रास्ता निकलेगा और मुझे लगता है भारत सरकार उसके लिए कमिटेड है।
जी। बहुत बहुत धन्यवाद professor साहब हमारे साथ बात करने के लिए। ତ ଆମ ସହିତ ଥିଲେ ପ୍ରଫେସର କୁଳଦୀପ ଚନ୍ଦ ଅଗ୍ନିହୋତ୍ରୀ। ଆମେ ତାଙ୍କ ସହିତ କଥା ହେଉଥିଲୁ ଦେଶର ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରମୁଖ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ଏବଂ ତାଙ୍କର ସ୍ପଷ୍ଟ ମତ ମଧ୍ୟ ସେ ରଖିସାରିଛନ୍ତି। ତ ସମୟ ହୋଇଛି ଏ ବିଶେଷ ସାକ୍ଷାତକାରକୁ ଏଇଠି ରଖିବା। ନମସ୍କାର।